स्वागत है आपका हमारे चैनल में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और गंटी को जरूर दबाईए दोस्तों करवा चौत का दिन आ गया है और करवा चौत की कता सबसे महतोपूर्ण और सबसे परमाने कता जो है वो आज हम आपको इस वीडियो में बताने या सुनाने वाले हैं दोस्तों इस कता को पूरा जरूर सुनिएगा ताकि आपको इस कता का फल मिल सके बहुत समय पहले की बात है एक सावकार के सात बेटे और उनकी एक बहन करवा थी सभी सातों भाई अपनी बहन से बहुत प्यार करते थे यहां तक की वे उस पहले उसे खाना खिलाते और बाद में स्वय खाते थे एक बार उनकी बहन सस्रुआल से माई के आई हुई थी साम को भाई जब अपना वैपार वैसाइब बंद कर घर आये तो देखा उनकी बहन बहुत व्याकुल थी सभी भाई खाना खाने बैटे और अपनी बहन से भी खाने का आगरे करने लगे खा सकती है चुकि चंद्रमा उसे अर्गे देखकर ही खा सकती है इसलिए वह भूख प्याक से व्याक लूटी है सबसे छोटे भाई को अपनी बहन की हालत देखी नहीं जाती और वह दूर पीपल के पेड़ पर एक दीपक जलाकर चलने की ओट में रख देता है दूर से दे है कि चांद निकला आया है तुम उसे अर्गे देने के बाद बोजन कर सकती हो बहन खुशी के मारे चीडियों पर चड़कर चांद को देखती है और उसे अर्गे देकर खाना खाने बहट जाती है वह पहला टुकडा मूँ में डालती है तो उसे छीक आ जाती है दूसरा पुड़ा मूँ में डालने की कोशिश करती है तो उसके पती की मिर्त्यू का समसार उचे मिलता है वह बौकला जाती है उसका भाई उसे सच्चाई से अवगत कराती है उसके साथ ऐसा क्या हुआ करवा चौत का वरत गलत तरीके से तूटने की कारण देवता उससे नराज हो पती का अंतिम संसकार नहीं होने देगी और अपने सतितों से उन्हें पुनर जीवन दिला कर रहेगी वह पूरे एक साल तक अपने पती के सव के पास बैठी रहती है उसकी देख बाल करती है उसके उपर उगने वाली सुई नुमा घास को वह एक करतित करती जाती है एक साल पर दो अजो बाद फिर करवा चौत का दिन आता है उसकी सभी भावियां करवा चौत का वरत रखती है जब भावियां उससे अस्योत लेंगे आती है तो परतियेक भावी से यं सुई लेलो पीर सुई लेलो मुझे भी अपनी जिसी शुखन बना दो ऐसा आग्रक करती लेकिन हर बार भावी उसे अगली भावी से आग्रक करने का कहे समय हैं चले जाती इस परकार जब चटेव मंबर की भावी आती है तो करवा उससे यही बौथ दौराती है ये भावी उसे बताती है, चोकि उसके सबसे छोटे भाई की वज़से उसका वरत टूटा था, अतर उसकी पत्नी में ही सकती है कि वो तुम्हारे पती को दोबारा जीवित कर सकती है इसलिए जब वो आये तो तुम उसे पकड लेना जब तक वो तुमारे पती को जिन्दा न करे उसे नहीं छोड़ना ऐसा करकर चली जाती है सबसे अंत में छोटी भावी आती है करवा उनसे भी सुहागिन बनने का आगर करती है लेकिन वो टाल मटोल करने लगती है इसे देख करवा उन्हें जोर से पकड लेती है और अपने सुहाग को जिन्दा करने के लिए कहती है भावी उससे चुड़ाने के लिए नोचती है खसोटती है लेकिन करवा नहीं छोड़ती है अंत में उसकी तपस्या को देख कर भावी पसीच जाती है और अपनी चोटी उंगली को चीर कर उसमें से अमर्त उसके पती के मुँ में डाल देती है करवा का पती तुरंत श्री गनेस कहता हुआ उट बैड़ता है इस परकार परभु करपा से उसकी छोटी भावी के माध्यम से करवा को अपना सुआग वापस मिल जाता है है स्री गनेस मागोरी जिस परकास करवा को चीर सुआगन का वर्दान आपसे मिला है वैसा ही सब सुआगन को मिले है इस कता को सुनने से आप के दोस्तों पति की लाक गुना उमर बढ़ जाएगी उमीद करता हूँ कि मेरे दोरा दी गई जानकरी के लिए लाब दाइक सिद होगी हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूद